टेकनोलोजी से जूड़ी वीडियोज पाने के लिए जल्दी से सब्सकाइब करें हमारे चैनल को इस लाल बटन पे क्लिक करके और उसके साथ साथ हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए इस बेल आइकन को ज़रू से ज़रू दबाएं आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है हमारे चैनल टेकन फोन हिंदी में मैं हूँ आपका फ्रेंड आपका दोस्त अनीश दोस्तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपने लैपटॉप या कंप्यूटर के रेजुलिशन मतलब स्क्रीन का जो में चाहिए तो आप कैसे कर पाओगे बहुत ही आसानी के साथ तो आईए दोस्तों मैं आपको बताता हूं तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपना माउस पे राइट क्लिक करना पड़ेगा और राइट क्लिक करने के बाद सिंपल ही आपको जाना पड़ेगा सबसे नीचे वहाँ पर आपको यहाँ पर दिखेगा screen resolution नापका एक tab तो यहाँ पर आपको click करना पड़ेगा screen resolution में आपने click किया और उसके बाद यहाँ पर बहुत सारा यहाँ पर resolution दिया गया दिखे यह वाला दिखे सबसे high जो है अभी 1366 x 768 का है अगर हम mobile वाले में करना चाहते हैं मतलब mobile के size का तो यहाँ पर बहुत सारा दिया गया दिखे थाउजन 24 and 768 का इससे उपर का भी है देखे यहाँ पर demo दे रहा है ऐसा दिखेगा दिखेगा ऐसे करते तो ऐसा दिखेगा और इस तरीके करते हैं तो नॉर्मल जैसे laptop या desktop रहता है वैसा रहेगा तो दोस्तों अगर माल लिए सबसे नीचे कर देते हैं तो क्या होगा देखे सबसे नीचे कर दिया और उसके बाद apply में क्लिक कर दिया देखे apply में क्लिक कर दिया तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर बोल रहा है do you want to keep this display setting मतलब इससे आप क्या रखना चाहते हैं देखे already display जो है छोटा हो चुका है आप देख पा रहे है नॉर्मली यहाँ पर मैं क्लिक नह कर दिया अप्लाय में क्लिक किए किए और यहाँ पने मामस में क्धो क्लिक कर दिया अगर आपको फिर से वही है चाहिए दोस्तों तो फिर से उसका resolution आप वहीं से जाकर change कर सकते हैं देखिए right click करिए अपने mouse में और उसके बाद यहाँ पर आपको screen resolution का एक tab मिलेगा वहाँ पर आप click करिए फिर से और उसके बाद आप यहाँ पर click करिए जहाँ पर आपने resolution क्लिक किया था और सबसे high वाला जो है वाला select कर लीजिए करने के बाद दोस्तो apply कर दीजिए और उसके बाद keep changes में click कर दीजिए उसके बाद okay में click कर दीजिए बस आपका resolution जो है इस तरीके से change हो जाएगा तो दोस्तो इस तरीके से आप अपना mobile के size का जो है अपना display laptop या फिर computer का बना सकते हैं तो बहुत अच्छा एक चीज है आशकरता हूँ यह वीडियो आपको पसंदा होगा दोस्तो पसंदा है तो please like करें share करें and कोई सभी आपको वीडियो चाहिए तो please comment करके comment box में बताएं thanks a lot for watching this video take care दोस्तो बाई बाई